कि नमस्कार मैं डोक्टर मौलिक पेस्टड या सिम्स होसीटल में रेडियेशन ओंकोलोजिस्ट हूँ भारत में एडेनेक कैंसर के दर्दी काफी मात्रा में पाये जाते हैं हेडेनेक कैंसर यानि मुह और गले के कैंसर की मुख्य सारवार में ओपरेशन रेडियेशन और कीमोफेरापी रहती है रेडियोफेरापी की ट्रीटमेंट हेडेनेक कैंसर की ट्रीटमेंट में एक मुख्य सारवार है रेडियेशन से होने वाली side effects दो तरह से होती है सारवार के दोरान होने वाली side effects उसको हम acute side effects बोलते है और सारवार खतम होने के बाद होने वाली side effects जिसको हम late side effects बोलते है सारवार के दोरान होने वाली side effects में चमड़ी में बदलाव, जैसे काली पढ़ना, मुह में छाले पढ़ना, स्वाद में बदलाव, मुह सूखना, खांसी, लाड़ गाड़ी बनना, आदी साइड इफेक्स होती है यह सारी तकलिफे सारवार के दौरान ज्यादा से कम मात्रा में हो सकती है इसके लिए आपको डोकर दवाई बगरा देंगे और आपका काउंसलिंग करेंगे जिसकी वज़े से तकलिफ कम हो सकती है सारवार के दौरान होने वाली तकलिफ इचे से ही सारवार फूरी होती है उसके 15 से 20 दिनों में दीरे दीरे कम होने लगती है और मिट जाती है सारवार से पहले की जाने वाली proper planning सारवार के दोरान दे गई अच्छी देखबाल और accurate treatment delivery की वज़े से ज़्यादा दर side effects को कम किया जा सकता है Sims hospital में available modern machine और latest technique की वज़े से ये सारी side effects हम बहुत ही कम कर सकते हैं Radiation की सारवार और उसकी वज़े से होने वाली side effects के बारे में कोई भी पूर्वदर्णा आपके मन में है तो आप हमसे चर्चा परामर्स करें और Radiation की सारवार और उसकी side effects के बारे में सचोट और सच महिती प्राप्त करें